कि अज़े नहीं नहीं बिल्कुल गलत बात ये तो गलत बात है भाई मुक्तर परदेश के जो भुलोजर बावाँ है उनके तर्ज पर सब लोग सांधी दूद्दों को कूटने लेगे तो फिरोजगारी बढ़ जाएगे पेजारे अपने दजब बच्चों को पा लेंगे कैस सब्सक्राइब करना उनके कपड़े फार देना ये घलत बात है पुलिस वाले को घाल कर देना पुलिस गाड़ी पर पत्थर मारना ये बीजेपी वाले को जहां जहां बीजेपी है उनको दलगता भई ये तो गलत चीज है ये उनको रास ही नहीं आ रहा आप में ने पर होना सांतिदुतों का इन ही सब अत्याचार को देखकर इम्रान भई हमारे बहुत परेसान है आरे वह पोर्की वाला भी पंगा इम्रान नहीं हमारे यहां जिस खाली में खाके छेट करने हमारे हां वाला इम्रान अपने हां वाला इम्रान बेचारा बहुत परेसान है कुछ लिखता है यह लिखता है कि आप गुजरात की पुलिस को आदालतों से कोई लेना देना नहीं है वो चवराहे पर साजा देने लगी है वो बेचारे प्यारे तुलारे सांती दूतों को प आपके साहत हैं लहारे कि पता है पुशबा दीया गया तुम्हारें लेग cám सकते हैं कुछ तो हम हाल करेंगे मदद करेंगे कुछ सरकार से कुछ तबोगशन करेंगे आप थाल कि मीशत आलो भी साहत में हैं हम भी इम्रान भाई थेंसनल मालूंग हैं इस वर हम भी कहना चाहते हैं कि इनको ऐसे परिशान नहीं करना चीए इनके अच्छे कामों को देखते हुए इनको थाने मिले जाना चाहिए था प्यार से बैठाना चाहिए था अच्छी क्वाल्टी वाली बिर्यानी खिलानी चाहिए थी पत्थर बाजी का भत्ता होता है जो मंतली दिया जाता है कुछ रूपए पर से वो देना था भारत रतने भी देना चाहिए वाफाधारी की बात है भाई देश के पर इन्होंने वाफाधारी दिखाई है पत्थर बाजी करके सबस्क्राइब बाद बढ़िया है जिनके मतलब बगैर छोला बांस डाल दिया गया है वो अतिक और असरब भाई के बड़े प्यारे दुलारे बड़े करीबी थे जब भी अतिक अशरब भाई का मूड़ बंता घेल निखानने का मन करता था तो सीधा सीधा इबरान भाई के घर वो लोग चले जाते थे खेल कर खाकर चले आते थे आएर्याब असेवा आ बातिक आ पोविल करीबियों की खातिरदारी बड़े अच्छे से करते हैं बहँ अगर अपरात करेंगे ठोक दे जाएंगे 10 तो सही है झाई अगर वह फ़रात करेंगे तो ठोक देजाएंगे अब अब की शाहिए लेकिन वह लोक तो अपरात इसको मांते ही नहीं पत्थरवा से वाहत सु मानते और आप इनके उपर अत्याचार करोगे, इनको लाइन में खड़ा करके, जूते मारोगे, बैल्ट से फीटोगे, तो इम्रान भाई जैसे लोग को तो दुख होगा ही न, अरे इम्रान भाई ही नहीं, इस बाहुली को भी दुख होगा, क्यो रही? अगर नहीं पता है, तो आप सिर्फ इस हेडिंग को देख लीजिए, आपको सब कूछ पता चल जाएगा मामला क्या था, आप लोग इस मामले पर क्या करना जाते हैं, कारवाई पर क्या करना चाते हैं, आप लोग इम्रान भाई के कितने साथ हैं, भी ऐसे हो दनी, आप कमेंट में, जरूर भेचिए, मिलते अगली वीडियो में, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, चैनल परनाए हैं, तो सब्सक्राइब कर दीजिए, मिलते अगली वीडियो में, थ्रेंक्स भारवाल जी,